हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel Akila's kitchen. कैसे आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग ठीक होंगे। मूंगफली का सालन बनाएँगे फ्रेंड्स, इसे हम शेंगदाने का सालन भी बोलते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्टी और यम्मी बन जाता है, इंस्टेंटली ये बन जाता है फ्रेंड्स। और ये हमने उसके साथ में मेथी की भाजी सर्व किए थे जो बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है। उसकी रेसिपी आपको चाहिए तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताना फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मूंगफली का सालन बनाने के लिए हमें लेना है पचास ग्राम जितना हम इसमें यूज़ करेंगे मूंगफली शेंगदाना, देखिए। और तीखा आप आपके हिसाब से यूज़ करना मिर्ची का। चलिए फ्रेंड्स रेसिपी स्टार्ट करते हैं। देखिए ये हमने 50 ग्राम जितनी मूंगफली ली है। देखिए आप आपके क्वांटिटी के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। 10-12 हरी मिर्ची है, फ्रेश हरा धनिया है, लहसुन है, ज़ीरा है। चलिए फ्रेंड पहले हम क्या करेंगे, ड्राई रोस्ट करना है मूंगफली को, मतलब एकदम ज़्यादा भी इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, नॉर्मल ही इसका कलर रखना है। बहुत ज़्यादा इसका फ्रेंड्स कलर चेंज मत करना, नहीं तो आपका ग्रेवी का कलर बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगा, इसलिए आप उसे हल्का ड्राई रोस्ट ही करना फ्रेंड्स। देखिए अच्छी तरीके से आप उसे स्टर करते हुए आप उसे अच्छी तरीके से करना। और दूसरी साइड मिक्सर के पॉट में हम डालेंगे हरा धनिया, हरी मिर्ची और लहसुन और ज़ीरा डाल देंगे फ्रेंड्स। पहले हरी मिर्ची का हम पेस्ट बनाकर ले लेंगे फ्रेंड्स। देखिए इसमें थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड करना है। और देखिए हमारी शेंगदाना भी अच्छी तरीके से हो चुका है, हरी मिर्ची का पेस्ट भी रेडी हो चुका है। देखिए इसे हम अलग से मिक्सर में निकालेंगे और सेम उसी मिक्सर के पीस में हम डालेंगे, पॉट में डालेंगे पीनट्स, मूंगफली। देखिए और इसे हमें एकदम पेस्ट कैसे बनाते हैं उस तरीके से हमने इसका बनाना है। देखिए मम्मी ने इस तरीके से इसका एक पेस्ट तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स बिस्मिल्लाह बोल के हम स्टार्ट करेंगे। कढ़ाई रख देंगे, कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच तेल ऐड करेंगे। तेल अच्छी तरीके से गर्म होने के बाद हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा राई, ज़ीरा और उसमें हम ऐड करेंगे दो सूखी लाल मिर्चें। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है। करी लीव्स डालेंगे, ये तड़का डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और स्लाइस में हमने प्याज कट कर ली थी वन मीडियम साइज़ की, वो भी हम डाल देंगे। और इसका भी कलर एकदम ज़्यादा चेंज नहीं करना है, सिर्फ प्याज को हमें पकाना है फ्रेंड्स, मतलब उसको सॉफ्ट करना है प्याज को। देखिए ऐसी चीज़ें भी आप, ये बहुत ही हेल्दी रहती है अब खाने के लिए। ये सब चीज़ें हम हमेशा फ़िश, चिकन, गोश्त ये सब खाते ही है, मटन वगैरह, तो आप इस तरीके से भी ट्राई करना, घर में सबको अच्छा लगेगा और ये सबको अच्छा लगता है ये वाला सालन। देखिए हरी मिर्ची का पेस्ट भी हम डालेंगे। तीखा आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हो। दो चम्मच हमने उसमें डाल दिया, तो हरी मिर्ची डालकर भी हमें अच्छी तरीके से उसे तेल में सौटे करना है फ्रेंड्स। देखिए और जब तक हम इसे सौटे करें, जब तक वो तेल सरफेस पे ना आ जाए और उसके बाद हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और हमने स्लाइस में एक टमाटर कट कर लिया था, वो हम डालेंगे। टमाटर से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है। और टमाटर को अच्छी तरीके से हमने पूरा पका कर लेना है फ्रेंड्स। देखिए, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे दो तीन चम्मच। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनता था। देखिए, आप इसे बनाकर देखना, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। और ढककर हम इसे पकने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट तक आप इसे अच्छी तरीके से टमाटर, प्याज अच्छी तरीके से पूरे पक जाएँगे। देखिए, ये होने के बाद जो हमने मूंगफली का पेस्ट बनाकर रखा था, वो हम डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसे मिक्स मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कलर कितना अच्छा लग रहा है, आप लोग देख सकते हो। और थोड़ा वही मिक्सर के पॉट में थोड़ा पानी ऐड करके डालेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डालेंगे इसमें नमक और अच्छी तरीके से इसे स्टर करेंगे। नमक आप थोड़ा टेस्ट करना, अगर आपको कम लग रहा होगा तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हो और आपको अच्छी तरीके से इसे पकाना है जब तक इसकी कंसिस्टेंसी थिक सी ना हो जाए। देखिए इसका उबाल भी आ चुका है। स्लो गैस पे आप इसे पाँच से दस मिनट के लिए अच्छी तरीके से पकाना फ्रेंड्स। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आप ऐसे ट्राई करना, ये बाजरी, जवारी की रोटी, घी की रोटी, आप जिसके साथ में इसे सर्व करना चाहते हो, आप उसके साथ में अच्छी तरीके से इसे खाना और इंजॉय करना, आपकी फैमिली मेम्बर्स को, बच्चों को भी आप इसे सर्व करना, बहुत ही अच्छी डिश बनती है फ्रेंड्स। देखिए अच्छी तरीके से ग्रेवी पकने के बाद हम उसमें डालेंगे कट करके फ्रेश हरा धनिया और गैस ऑफ़ कर देंगे। देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी मूंगफली की ग्रेवी, शेंगदाने की ग्रेवी, जो भी आप इसे बोलना चाहो फ्रेंड्स। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो फ्रेंड्स ज़रूर लाइक करना, आगे भी रेसिपी को शेयर करना आपको कैसी लगी। ये रेसिपी हर किसी के घर में बनती है, पर सबका अपना एक अलग अलग तरीका होता है बनाने का, तो आप इस तरीके से भी बनाकर देखना। देखिए हमने इसे सर्व किया था, हमने इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ सर्व किया, जिसमें हमने पप्पड़ भी रखा था फ्रेंड्स। और मेथी की भाजी आपको चाहिए, इसका ठेसा भी रखा था लाल मिर्ची का। मेथी की भाजी की आपको रेसिपी चाहिए तो आप लोग ज़रूर कमेंट करना, तो मैं इंशाल्लाह आपके साथ में रेसिपी शेयर करूँगी। चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, चैनल को ऐसे ही सपोर्ट करना। बाय, अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।